कक्षा दूसरी से आठवीं तक के छात्रों का ओलम्पियाड एग्ज़ाम 19 जनवरी 2023 को प्रत्येक जनशिक्षा केंद्र में आयोजित होना है और इसके लिए हम छात्रों की तैयारी अपने शाला स्तर पर करा रहे हैं। अब छात्रों की तैयारी आप ऑनलाइन भी करा सकते हैं प्रत्येक छात्र से। इसके लिए जो लिंक है इस पर आपको क्लिक करना है। अब जो लिंक है आपको अपने वरिष्ठ कार्यालय से मिल जाएगी या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दी गई है जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक ब्राउज़र में जो लिंक है वो ओपन हो जाएगी, जहां आप देखेंगे कि ऊपर निर्देश दिए गए हैं जिसमें बताया गया है कि यह एक मॉडल टेस्ट है और क्लस्टर लेवल में जो जनशिक्षा केंद्र में एग्ज़ाम होना है ओलम्पियाड का, लगभग उसी के समान इसमें पेपर दिए गए हैं। अब छात्रों को सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अच्छा, इसमें एक बात और बहुत अच्छी है कि छात्र अपने उत्तरों की जांच कर सकते हैं कि कितने उत्तर इन्होंने सही दिए हैं और ऐसे कौन से प्रश्न हैं जिनके उत्तर गलत हो गए हैं। तो इसके लिए सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो अगले पेज में हमें अपना परिचय देना होगा कि हम क्या हैं, शिक्षक हैं या विद्यार्थी हैं। तो जैसे विद्यार्थी सम्मिलित हो रहे हैं तो विद्यार्थी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करें और नेक्स्ट इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमें अपना कॉन्टैक्ट नंबर इसमें फिल करना होगा और अपनी कक्षा चुनना होगा। कॉन्टैक्ट नंबर आप शिक्षक का भी इसमें फिल कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो नीचे ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक कर दें। जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो अब प्रश्न आने शुरू हो जाएंगे, जहां ऊपर आप निर्देश देख सकते हैं, नीचे दिए गए शब्दों का सही उच्चारण चुनें। अब यहाँ पर ऊपर देखेंगे आप कि अंग्रेजी में लिखा हुआ है और नीचे इसका हिंदी में अनुवाद दिया गया है। तो जो भी आपको लगता है सही हो वो आपको ऑप्शन इसमें सेलेक्ट कर लेना है, जैसे हम एग्जाम्पल के लिए इसमें कर रहे हैं, और इसके उपरांत हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हमने नेक्स्ट पर क्लिक किया तो अगले प्रकार के क्वेश्चन इसमें आ जाएंगे। जैसे आप देखेंगे कि ऊपर लिखा हुआ है निम्नलिखित शब्द का सही अंग्रेजी स्पेलिंग चुनें। अब ऊपर इनिशियल लिखा हुआ है, इसकी अंग्रेजी में जो स्पेलिंग है वो क्या है, इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। जो भी आपको लगता है सही हो उस ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है। इसी प्रकार आप देखेंगे कि ड्राइव लिखा हुआ है, प्रिंसिपल लिखा हुआ है, तो इनके कौन से सही आंसर हैं वो आपको इसमें सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के उपरांत नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। इसी प्रकार इसमें आप देखते चलेंगे कि ऊपर जो प्रश्नों के प्रकार हैं वो दिए गए हैं, जैसे शब्द का सही अंग्रेजी स्पेलिंग चुनें। अब यहाँ पर एंजॉयमेंट लिखा हुआ है तो एंजॉयमेंट की सही इंग्लिश स्पेलिंग क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। फ्यूज़न, जो भी आपको लगता है वो ऑप्शन इसमें आप सेलेक्ट कर लें और इसके उपरांत नेक्स्ट, जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो अगले प्रकार के क्वेश्चन आ जाएंगे। अब आप देखेंगे कि रिक्त स्थानों से संबंधित क्वेश्चन आ गए हैं, तो ऊपर रिक्त स्थान दिए गए हैं, जो भी आपको लगता है वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करते चलना है। इस प्रकार से एक एग्जाम्पल के लिए हम इसमें सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि सही तुकबंदी वाले शब्दों का चयन करें, तो नॉमिनेशन लिखा हुआ है। अब नॉमिनेशन में सही तुकबंदी वाला कौन सा शब्द हो सकता है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। इसी प्रकार आप इसमें देखेंगे तो जो भी आपको सही लगता है वो ऑप्शन इसमें सेलेक्ट करते चलें और नेक्स्ट पर क्लिक कर दें।
जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे अगले पार्ट में आ जाएंगे। अब अगले पार्ट में आप देखेंगे कि निम्नलिखित शब्दों में से सही असंगत शब्द का पता लगाएं। जो असंगत शब्द है उसका पता लगाना है। तो एग्जाम्पल के लिए हमने सेलेक्ट किया है, केवल आप अच्छे से पढ़कर और समझकर इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमने ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है, केवल हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। इसी प्रकार अगला जो प्रकार इसमें आ जाएगा कि निम्नलिखित शब्दों के लिए सही एक वचन और बहुवचन रूप का चयन करें। एक वचन और बहुवचन के संबंध में प्रश्न पूछे गए हैं, तो जो भी आपको लगता है उन ऑप्शनों को सेलेक्ट करें और नेक्स्ट पर क्लिक करते चलें। अब इसमें आप देखेंगे कि नए प्रकार के शब्द आ गए हैं कि दिए गए शब्दों के लिए सही समानार्थी शब्द चुनिए। जो भी समानार्थी शब्द है वो आपको चुनना है और इसके उपरांत तीन तीन प्रश्न आ रहे हैं, इसके उपरांत नेक्स्ट पर क्लिक करते चलना है। लास्ट में आप देखेंगे कि दिए गए शब्दों के लिए सही विलोम शब्द चुनें। अब विलोम शब्द चुनना है तो जो भी सही आंसर आपको लगता है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है और अंत में सबमिट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैसेज आ जाएगा कि आपको जो अतिरिक्त सामग्री है, पाठ्य सामग्री, वो लिंक के माध्यम से भेज दी गई है। अब अपने उत्तरों की जांच करने के लिए आप नीचे जो ऑप्शन दिया गया है व्यू एक्यूरेसी, इस ऑप्शन पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपने जो डिटेल इसमें फिल किया है वो सारी डिटेल ओपन हो जाएगी और क्वेश्चन वाइज आप इसमें चेक कर सकते हैं कि आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। जैसे हम देखें, चूँकि हमने केवल एग्जाम्पल के लिए इसमें आंसर दिए थे तो सभी क्वेश्चन इसमें आप देखेंगे अभी तक, हाँ यहाँ तक गलत है और यहाँ पर आप देखेंगे कि सही जो है इसमें ग्रीन बना हुआ है, इसका सही आंसर दिया है। इसी प्रकार इसमें देखेंगे कि जो हमने गलत सेलेक्ट कर लिया है क्वेश्चन, इसका सही जो आंसर क्या है वो नीचे दिया रहता है। जैसे आप देखेंगे कि इसका सही आंसर यहाँ पर दिया गया है। इसी प्रकार से जो गलत हो जाएंगे उसमें सही करेक्ट आंसर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इस प्रकार जो ओलम्पियाड एग्ज़ाम है इसके लिए छात्र इसमें बहुत अच्छे से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये थी ओलम्पियाड एग्ज़ाम में प्रैक्टिस के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।